Hello everyone, welcome to the study concept Madhya Pradesh GK के आप सीरीज में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और इसका 25वां वीडियो है जिसमें कि मैं अगले इंपॉर्टेंट 10 क्वेश्चंस लेके आया हूं जो कि mppsc और व्यापम के एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो आप सभी स्टूडेंट जो कि इन सभी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं लगातार मेरे इस सीरीज से जुड़े रहें और आपको मेरा चैनल स्टडी कॉन्सेप्ट इसके लिए सब्सक्राइब कर लेना है ऑल नोटिफिकेशन के साथ में, जिससे कि आप एक भी वीडियो स्किप नहीं कर पाएंगे और लगातार वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर कर पाएंगे जो कि आप अपने एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशंस कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करता हूँ ये अगला 25 वीडियो जिसमें कि अगले 10 प्रश्न मैंने कवर किए हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर करना नहीं भूलिएगा। आगे शुरू करने पहले से मैं आपको बताना चाहता हूँ Unacademy के बारे में। Unacademy India largest learning platform, subscribe करें आप, 10% का डिस्काउंट मिलेगा आपको। मेरा रेफरल कोड यूज़ करेंगे प्लस में, जो कि है HARDYALKUSHWAHA। फ्री में आपको लिमिटेड सिलेबस मिलता है, वहीं प्लस में आपको कंप्लीट सिलेबस प्रोवाइड किया जाता है, जिसमें कि आप unlimited mock test, PDF notes, dedicated doubt clearing sessions, MPPSC prelims और मेंस का पूरा preparation, different batch course Madhya Pradesh exam से जुड़े हुए और 2000 से अधिक प्रैक्टिस क्वेश्चन कवर होते हैं जो कि डिफरेंट सब्जेक्ट के यहाँ पर आपको कवर किए जाते हैं। Unacademy पर पढ़ने के फायदे क्या हैं अगर आप प्लस के सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो? Learn from the favourite teacher through the live class, structure learning, different batch course different exams के लिए, डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशंस जो कि लाइव क्लास में आप कवर करते हैं, इंटरेक्शंस, पोल, कमेंट्स, क्विज। एक ही सब्सक्रिप्शन में अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा उन सभी एजुकेटर्स का जो कि सिंगल कैटेगरी में होंगे। वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं और पीडीएफ भी डाउनलोड की जा सकती है। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में आप इंटरेक्ट कर सकते हैं और वो सारे सॉल्यूशन ढूंढ सकते हैं अपने मेंटर के साथ में जो कि आपके एग्जाम से रिलेटेड डाउट हैं आपके मन में। तो इसमें आपको प्लेटफॉर्म पर फ़ोन कॉल के जरिए आप सारे डाउट क्लियर कर सकते हैं। 10 मिनट, 20 मिनट और 30 मिनट का ये सेशन होता है। तो इसमें आपको सब्सक्राइब करना है आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन को, जिसमें कि रेफरल कोड लगाएंगे आप तो सीधा 10% का डिस्काउंट मिलेगा, जो कि है HARDYALKUSHWAHA। स्कॉलरशिप असेसमेंट टेस्ट जो कि mppsc प्रीलिम्स की फ्री मॉक टेस्ट पर मिलता है आपको। हर संडे ये कवर होता है, जिसमें कि मैक्सिमम स्कॉलरशिप के साथ में आप प्लस की यूजर्स बन सकते हैं, जिसमें कि मेरा रेफरल कोड लगाएंगे you will get 10% off of the admission fees. Daily T twenty test series भी होती है यहाँ पे, जिसमें कि 20 करंट अफेयर्स भी कवर होते हैं। mppsc की मेंस की full length free mock test series भी यहाँ पर कंडक्ट की जाती है। डिफरेंट बैच कोर्स जो कि प्लस में स्टार्ट हुए हैं, अभी हाल ही में 15 जनवरी जुलाई जनवरी से ये बैच स्टार्ट होगा, जो कि एमपी सॉल्यूशंस 2022 का ये टारगेटेड MP, mppsc की प्रीलिम्स का 100 डेज का बैच है, जिसमें कि आप वो सारा सिलेबस कवर कर पाएंगे जो कि mppsc प्रीलिम्स 2021 के सिलेबस पर आधारित है। तो इसमें आपको प्लस की यूजर्स बनना है तो रेफरल कोड लगाइएगा, 10% का डिस्काउंट सीधा मिलेगा, जो कि है HARDYALKUSHWAHA। अगला बैच जो कि 8 मंथ का फाउंडेशन बैच कोर्स है, mppsc प्रीलिम्स और मेंस के आंसर राइटिंग के साथ में आपको हिंदी मीडियम के विद्यार्थियों के लिए ये 12 जनवरी से ये स्टार्ट हो चुका है, जिसमें कि आप रेफरल कोड लगाकर प्लस के यूजर्स बन सकते हैं, जो कि है HARDYALKUSHWAHA। 10% का सीधा डिस्काउंट आपको यहाँ पर मिलेगा और इसमें आपको पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट होगा M P, M P P S C, अ, का, जो कि, अ, अभी के एग्जाम्स में कंप्लीट पूछा जाएगा। दिसंबर के बैचेस का भी आपको पूरा एक्सेस मिलेगा प्लस में, और जनवरी के सारे बैचेस का भी आपको एक्सेस मिलेगा। तो आपको प्लस की यूजर्स बनना है रेफरल कोड लगाकर, जो कि HARDYALKUSHWAHA, और 10% का डिस्काउंट सीधा आपको यहाँ पर प्लस में मिलेगा। Unacademy पे जो प्लान है वो 24 महीने, 12 महीने, 6 महीने और 3 महीने के हैं। तो किसी एक प्लान को चूज करते हुए आप रेफरल कोड लगाइए HARDYALKUSHWAHA, 10% का डिस्काउंट मिलेगा आपको सीधा, और आप प्लस के यूजर्स बन के इस प्लेटफॉर्म पर कंप्लीट थ्योरी क्लासेस के साथ में पूरा प्रिपरेशन कर पाएंगे। तो अभी सब्सक्राइब करें आप mppsc और व्यापम के सभी एग्जाम्स के लिए और क्रैक करने के लिए तैयार हो या रेफरल कोड लगाकर, जो कि है HARDYALKUSHWAHA, सीधा 10% का डिस्काउंट आपको मेरा रेफरल कोड लगाने पे मिलेगा। तो इसको लगाएं आप और 10% के डिस्काउंट के साथ में इस प्लेटफॉर्म से कनेक्ट होकर आप थ्योरी प्लस एमसीक्यू के साथ में कंप्लीट। लीजिए, पहला क्वेश्चन आ गया आपके सामने, जो कि Madhya Pradesh GK का है। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा गुफा समूह कौन सा है? तो इसका जो सही विकल्प है वो है भीमबेटका की गुफाएं, the caves of Bhimbetka, जो कि सबसे बड़ा गुफा समूह है, जिसमें कि लगभग 600 से अधिक केव्स हैं, जो कि मध्य प्रदेश के रायसेन, रायसेन जिले के अब्दुल्लागंज तहसील में है, जो कि, अ, 2003 में यूनेस्को ने विश्व धरोहर सूची में इसको शामिल किया गया था। तो this is the very important questions. अगला क्वेश्चन आ गया, और ये पूरी की पूरी जो गुफाएं ये नव पाषाण, नव पाषाण काल से संबंधित हैं। अगला क्वेश्चन आ गया, पहाड़गढ़ गुफा चित्र किस स्थान के चट्टानों में पाए जाते हैं? तो इसका जो सही विकल्प है वो है आसन नदी। आसन नदी जो कि मुरैना, ध्यान रखिएगा मुरैना जिले में बहने वाली ये आसन नदी है, और इसके पास में एक पहाड़गढ़ क्षेत्र है, उससे लगभग बारह मील, 12 मील्स की दूरी पर यहाँ पर टोटल 86 ऐसी गुफाएं हैं की श्रृंखला है, जो कि भीमबेटका की गुफाओं के बिल्कुल समकालीन मानी जाती है। यानी कि जिस समय भीमबेटका की जो गुफाएं हैं उनका निर्माण हुआ था, उसी समय इनका भी निर्माण माना जाता है। और इसी के आसपास में आसन नदी है। ये आसन नदी जो कि म-, मुरैना की कभी ना सूखने वाली नदी है, जिसपे कि दो डैम का निर्माण किया गया है। एक तो पगारा डैम, इंपॉर्टेंट है याद रखिएगा, जो कि सिंधिया डायनेस्टी ने इसका निर्माण करवाया था, और दूसरा जो डैम है वो है कोतवाल डैम। कोतवाल डैम, ये दोनों डैम इस पर बनाए गए हैं। अगला क्वेश्चन आ गया, मध्य प्रदेश में शंकराचार्य की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? तो इसका जो सही विकल्प है वो है ओमकारेश्वर। ओमकारेश्वर जो कि खंडवा जिले में स्थित है, वहां पर ये आदि शंकराचार्य, ध्यान रखिए ये शंकराचार्य जी जो हैं वो आदि शंकराचार्य के नाम से जाने जाते हैं। और इनका जो जन्म हुआ था ये केरल में हुआ था, केरल में एट्थ सेंचुरी में, आठवीं शताब्दी में इनका जन्म हुआ था। 788 ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। और ये द्वैतवाद, जो द्वैतवाद है उनके प्रमुख कहलाते हैं ये, और इन्होंने ही धार्मिक आंदोलन की शुरुआत की थी। अगर धार्मिक आंदोलन की बात की जाए तो धार्मिक आंदोलन को शुरुआत करने का जो श्रेय जाता है वो आदि शंकराचार्य जी को ही जाता है। और इनकी मृत्यु जो हुई थी, तो इनकी मृत्यु नहीं हुई थी, इन्होंने समाधि ली थी, ध्यान रखिएगा, ये मृत्यु नहीं हुई थी, इनकी समाधि ली थी। और ये समाधि ली थी केदारनाथ में, केदारनाथ में इन्होंने समाधि ली थी। और इन्होंने ही चार मठ की स्थापना की थी, जो कि पूरब, पश्चिम और उत्तर दक्षिण दक्षिण में इन्होंने चार मठ और बारह ज्योतिर्लिंग की स्थापना करने का श्रेय इन्हीं को जाता है। अगला क्वेश्चन आ गया, मध्य प्रदेश में भरतरी की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? तो इसका जो सही विकल्प है वो है उज्जैन के समीप। उज्जैन से लगभग 20 किलोमीटर की दूर पर जो कालिया दह महल है उसके पास में ये भरतरी की गुफाएं स्थित हैं। और इनका जो निर्माण है इलेवेंथ सेंचुरी में, ध्यान रखिएगा इलेवेंथ सेंचुरी में परमार डायनेस्टी, परमार डायनेस्टी के द्वारा इनका निर्माण करवाया गया। अगला क्वेश्चन आ गया, महाराजा छत्रसाल की समाधि कहाँ पर स्थित है? तो इसका जो सही विकल्प है वो है धुबेला। धुबेला जो कि छतरपुर में स्थित है, वहां पर ये स्थित है महाराजा छत्रसाल की समाधि। और इनका जो जन्म हुआ था ये सोलह सौ उनचास में हुआ था इनका जन्म, जो कि कहाँ पर हुआ था इनका जन्म? ये हुआ था सतना की पहाड़ियों के पास में, सतना या पन्ना की पहाड़ियों में, पहाड़ियों के क्षेत्र में इनका जन्म हुआ था। और ये औरंगजेब के समकालीन थे और इनको बुंदेलखंड का केसरी या फिर बुंदेलखंड का शिवाजी के नाम से भी इनको पुकारा जाता है। अगला प्रश्न आ गया, मध्य प्रदेश में सवाई सिंह जी की जो समाधि है वो कहाँ पर स्थित है? तो इसका भी जो सही विकल्प है वो है छतरपुर। छतरपुर में स्थित है सवाई सिंह जी की समाधि। मध्य प्रदेश में होशंग शाह का मकबरा कहाँ पर स्थित है? अगला प्रश्न आ गया आपके सामने और इसका आंसर है मांडू। मांडू में स्थित है ये होशंग शाह का मकबरा। और ये मांडू जो कि धार में है, इसको कि जॉय ऑफ सिटी के नाम से भी जानते हैं। और इसमें जो संगमरमर का उपयोग हुआ है वो मकराना के संगमरमर का उपयोग हुआ है, जो कि सबसे उत्तम क्वालिटी का संगमरमर माना जाता है। अगला क्वेश्चन, बाबा साहबुद्दीन जी की जो मजार है वो कहाँ पर स्थित है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है नीमच। नीमच में स्थित है ये बाबा साहबुद्दीन जी की मजार। और इनका जो जन्म हुआ था ये उत्तर प्रदेश के बरेली में हुआ था। बरेली के ये जन्म की थे और ये जो ब्रिटिश उपनिवेशिक काल में जो सेना थी उसमें ये सैनिक के रूप में कार्य करते थे और जो उस समय के जो अफसर हुआ थे, करते थे अंग्रेजी अफसर, उनको ये बहुत ही ज़्यादा चमत्कार दिखाते थे और उस चमत्कार से वो जो अफसर थे वो काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हो जाते थे। और नीमच में ही यहाँ पर बाबा साहबुद्दीन की जो मकबरा है, वहाँ पर जो समाधि है, वहाँ पर इस इनका उर्स भी लगता है। उर्स का मतलब मेला, मेला भी यहाँ पर हर वर्ष लगाया जाता है। अगला क्वेश्चन आ गया, मध्य प्रदेश में ये निम्न में से किसकी छतरी स्थित है? तो इसका जो सही विकल्प है वो डी विकल्प सही होगा, यानी कि ऑल ऑफ the above, सभी जितने भी समस्त जितने भी ये क्रांति वीर हैं उनकी सबकी छतरी छतरी यहाँ पर स्थित है। जैसे कि चैन सिंह, चौन सिंह नहीं है, चैन सिंह है, और जो कि इनको युवराज चैन सिंह के नाम से जाना जाता है, जो कि नरसिंहगढ़ रियासत के ये युवराज थे और इन्होंने सबसे पहले अंग्रेजों के साथ में युद्ध किया था और वीरगति को ये प्राप्त हुए थे। कहाँ पर? सीहोर। सीहोर में इसकी इनकी जो छतरी, उनके साथ में इनके दो रक्षक भी थे जो कि मुस्लिम रक्षक थे, उनकी भी यहीं पर समाधि स्थित है। साथ में बाजीराव प्रथम और मस्तानी बाई की भी जो चैन सिंह ये छतरी है ये खरगोन, खरगोन की रावर खेड़ी, ध्यान रखिएगा रावर खेड़ी में ये नर्मदा नदी के तट पर स्थित है, जो कि अजय थे ये बाजीराव प्रथम, जिन्होंने कि लगभग 40 युद्ध जीते थे और एक बार भी ये किसी भी युद्ध में नहीं हारे थे। अगला क्वेश्चन आ गया और इस वीडियो का ये दसवां आखिरी प्रश्न, शिवपुरी में किस वंश के दो व्यक्तियों की समाधियां हैं? तो इसका जो सही आंसर है वो है सिंधिया। सिंधिया वंश के दो व्यक्ति हैं जो कि हैं संख्या राजे, ध्यान रखिएगा संख्या राजे और माधव राव सिंधिया, इन दोनों की यहाँ पर समाधि स्थित है। संख्या राजे जो कि माधवराव सिंधिया की माँ थी ये, और ये उनके पुत्र, तो इन दोनों की समाधि बिल्कुल आमने सामने यहाँ पर स्थित है और पूरी संगमरमर की अनूठी अद्भुत कला के साथ में ये निर्मित की गई हैं। ध्यान रखिएगा शिवपुरी जो कि मध्य प्रदेश की प्रथम पर्यटन नगरी के नाम से जानी जाती है। तो ये हैं 10 प्रश्न जो कि मैं आपके सामने में लेके आया। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं, साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और लगातार मेरे Madhya Pradesh GK के ये सीरीज से जुड़े रहने के लिए मेरा चैनल स्टडी कॉन्सेप्ट आप सब्सक्राइब कर लें ऑल नोटिफिकेशन के साथ में, जिससे कि आपका एक भी वीडियो मिस नहीं होगा और लगातार वो सारे इंपॉर्टेंट कवर क्वेश्चंस कवर कर पाएंगे जो कि आप अपने एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं। तो इसी के साथ अपना ये वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ। अगला मध्य प्रदेश का जीके वीडियो फिर लेकर हाजिर होऊंगा अगले दिन। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।